नमस्कार, मेरे चैनल Pushpa KI PAKSHALA में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे बहुत ही टेस्टी नाश्ता। और ये देख के अगर आपको भूख नहीं भी लगी है तो भी भूख लग जाएगी, इतना टेस्टी बनता है ये। तो इसके लिए आप वीडियो को पूरा देखें। मैं आठ रोटी का ये नाश्ता बना रही हूँ। ये ठंडी रोटी है, रात की बची हुई, और हर घर में ये रोटी तो बचती है। तो इसके मैं बड़े-बड़े चार पीसेस कर लूँगी इस तरह से काट के। अब मैं इस तरह से बिल्कुल बारीक बारीक काटूंगी, बिल्कुल पास्ता जैसा स्वाद आएगा। तो इसको हम काट लेंगे सारी रोटियों को। और एक बार ये नाश्ता आप ज़रूर बनाएं, बहुत टेस्टी लगता है, सबको घर में पसंद आएगा। मैंने एक मीडियम टमाटर काट लिया छोटा-छोटा, और एक कटोरी मूंगफली ले ली और चार मीडियम साइज़ के छोटे आलू काट लिए और एक हरी मिर्ची काट ली। अब मैं एक कढ़ाई में तेल गरम चढ़ा लूँगी। मैंने थोड़ा ज़्यादा लिया है क्योंकि मैं आज रोटियों को फ्राई करके बनाऊँगी। आप बिना फ्राई किए भी बना सकते, टेस्टी बनती है, लेकिन फ्राई करके बनाए तो और ज़्यादा टेस्टी बनेगी। और ये बच्चों के टिफ़िन में भी आप बना के दे सकते हैं और घर में सबको बहुत पसंद आएगा। ये एक बार आप ज़रूर मेरे कहने से ये नाश्ता बना के ट्राई करें। अब मैं रोटियों को फ्राई करके निकाल लूँगी। इस तरह से कलर चेंज हो जाए तो आप एक प्लेट में निकाल लें। मैं सारी रोटी इसी तरह तल के निकाल लूँगी पहले। अगर आप तेल ज़्यादा खाना पसंद नहीं करते हो तो आप बिना फ्राई किए भी बना सकते हैं। रोटी को मैंने निकाली और जो एक्स्ट्रा तेल था वो वापस निकाल दिया और दो बड़े चम्मच मैंने तेल रख दिया तड़के के लिए। और आधा चम्मच जीरा और थोड़ी सी राई और थोड़ी सी हींग डाल दिए। जब ये चटक जाएंगे तो इसके अंदर हम मूंगफली डालेंगे। मैं थोड़ी सी ज़्यादा डाल रही हूँ, मुझे मूंगफली ज़्यादा पसंद है। आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग थोड़ी कम ज़्यादा कर सकते हैं क्योंकि मूंगफली से टेस्ट बहुत अच्छा आता है इसके अंदर। जब मूंगफली फ्राई हो जाएगी अच्छे से तो आलू और मिर्ची जो हमने काट के रखे वो भी मैं डाल दूंगी। अगर आप लोगों को प्याज पसंद है और डालना चाहते हैं तो आप इसके साथ में प्याज भी डाल सकते हैं। मैंने प्याज नहीं डाले हैं। जब ये अच्छे से फ्राई हो जाएंगे तो अब इसमें सूखे मसाले ऐड कर दें। आधा चम्मच मैंने हल्दी डाली है, एक चम्मच लाल मिर्च और नमक हम स्वाद अनुसार डालेंगे। आप मिर्ची कितना खाते हैं उसके अनुसार आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। दो चम्मच मैं धनिया पाउडर डालूंगी और एक मिनट हम सूखे मसालों को भून लेंगे। जब सूखे मसाले अच्छे से भून जाए तो इसमें बारीक कटा हुआ टमाटर है वो डाल के हम एक मिनट टमाटर के साथ में सब्जी को भूनेंगे। जब आलू वगैरह सॉफ्ट हो जाएंगे तो अब इसके अंदर मैं ये कटोरी है इससे डेढ़ कटोरी पानी डालूंगी, क्योंकि रोटी है वो पानी को सोखती है, नहीं तो सॉफ्ट नहीं होगी। और अब थोड़ी देर पकाएंगे। आप आलू को दबा के देख ले, आलू सॉफ्ट हो जाए तो इसके अंदर जो हमने रोटी फ्राई करके रखी थी वो डाल देंगे और अच्छे से हम मिक्स कर देंगे रोटी को।
जब रोटी हल्की सॉफ्ट हो जाए तो इसके अंदर हम डालेंगे आधा चम्मच के करीब मैं गरम मसाला डालूँगी। अगर आपके पास कोई भी मसाला है, गरम मसाला है या कोई भी सब्जी मसाला है, मैगी मसाला है या पास्ता मसाला, कोई भी डाल सकते हैं। मैगी मसाला है तो आप वो भी डाल सकते, बहुत टेस्ट अच्छा आता है उससे। अब मैं हरा धनिया बारीक काट के धो के डाल दूँगी इसके अंदर। रोटी हमारी सॉफ्ट हो गई है, नाश्ता झटपट बन के तैयार है। अगर आपको भूख लगी, ठंडी रोटी पड़ी तो ये बहुत जल्दी बन के तैयार होता है, आप बना सकते हैं। और कढ़ाई को मैंने नीचे रख दिया। अब इसके अंदर मैं थोड़ी सी नमकीन डालूँगी। मेरे पास ये भुजिया है, आपके पास कोई भी आलू भुजिया, मिक्सर, नमकीन जो भी है आप डाल सकते हैं, ये ऑप्शनल है। और प्लेट में निकाल लूँगी। गर्मा गर्म नाश्ता खाने के लिए तैयार है। आप ज़रूर से बनाएं, बच्चों को, बड़ों को, सबको खिलाएं, बहुत आपकी तारीफ़ करेंगे। और इतना टेस्टी बनता है, आप जब बनाएंगे तो आपको पता चलेगा। थोड़ा सा ऊपर से नमकीन डाल दूँगी। आपको अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक, चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब।